जय हिंद साथियों, नमस्कार दोस्तों, मैं Abhay rathour, हमारे YouTube channel public reaction Abhay rathour में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी हम छत्तीसगढ़ के मुंगेली जिला के लोरमी तहसील से लगभग 235 किलोमीटर दूर खुड़िया वन क्षेत्र में है। अब देखिए दोस्तों, हाथियों का बहुत ही खतरनाक दुर्गम एरिया खुड़िया वन क्षेत्र में अभी बहुत ही किसान भाइयों को मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। देखिए दोस्तों, खुड़िया जितने ही पर्यटक स्थल के लिए प्रसिद्ध है, कहीं-कहीं यदि हम बात करें फसलों के क्षेत्र में तो हाथियों से और कभी-कभी शेर, कभी-कभी भालू, कहने का मतलब खूंखार जंगली जानवरों से यहाँ के व्यक्तियों को बहुत ही ज़्यादा सामना करना पड़ता है। वैसे ही दोस्तों अभी हम खुड़िया के एक शानदार खबर के लिए आपको जागरूक करना चाहते हैं, तो चैनल में यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और छोटा सा एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, इंटरेस्टिंग वीडियो आप पूरा देखेगा, ध्यान से सुनेगा। अब बात आती है दोस्तों, हम खुड़िया वन क्षेत्र में हैं तो काफ़ी एक हफ्तों से ये सुनाई में आ रहा है कि खुड़िया वन क्षेत्र में हाथियों का दुष्कर्म विभाग चल रहा है। तो खुड़िया वन क्षेत्र से लगभग 20 किलोमीटर ऊपरी भाग के बात करें, जहां से आपका मध्य प्रदेश गोपालपुर पड़ता है, वहीं बोईरहा की यदि हम बात करें दोस्तों, तो बोईरहा में कम से कम 9 हाथी आए थे, जहां पे 9 हाथियों के द्वारा किसान के घर, मजदूरों के घर, किसान के फसल में पूरा गलत प्रभाव पड़ा है। कहने का मतलब हाथियों की यदि बात करें तो पूरा आतंक मचा दिए। तो इस आतंक से अभी तक का उन गरीबों को कोई तो मुआवजा नहीं मिला है। खैर वो राजनीति बात है और उनका आपसी बात है, उससे हम अभी वंचित हैं, उसके बारे में हम और कभी बात करेंगे। लेकिन दोस्तों यदि अभी हम खुड़िया की बात करें तो खुड़िया में एक इंटरेस्टिंग खबर, कल शाम की बात करूं मैं तो करीब 11 हाथी आए थे ऐसे बताया जा रहा है। तो 11 हाथियों ने अभी तक का जंगल के जस्ट निकट कृषि का अखाड़ा है, जहां पे दोस्तों 2 से 3 खेत ऐसे हैं जहां पूरा नुकसान बिछा दिया है हाथियों के द्वारा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं उन हाथियों के द्वारा नुकसान हुए हुए फसल। तो फाइनली दोस्तों हम अभी ऐसे जगह में हैं कि हाथियों के द्वारा नुकसान हुआ है। अब देख सकते हो दोस्तों, आपको पूरा विशाल यहाँ पे खेती दिखाई दे रहा होगा। तो उन खेतों के बीच में है जहाँ हाथियों का पाँव है और करीब दोस्तों एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, लगभग 10 से 15 ऐसे पैर मिले हैं हमको हाथियों का, जहां आपको दिखाई दे रहा होगा। तो देखिए दोस्तों, ध्यान से सुना सुनेगा और देखिएगा हाथियों का। तो पहला निशान आपको यह दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, देखिए वही हाथी का पैर है जो आपको दिखाई दे रहा है फसलों के द्वारा, कहने का मतलब पूरा नुकसान किया गया है। तो सोचिए दोस्तों 10 से 12 हाथी यदि इन फसलों में चले होंगे तो किसान भाइयों को कितना मुसीबत हुआ होगा। तो कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ही मुसीबत का सामना झेलना पड़ा है किसान भाइयों को। अब चलिए दोस्तों इधर दिखाते हैं हम आपको कि कितना यहाँ पे निशान हुआ है। हाथियों का भरकम भरकम पैर एकदम लगा हुआ है इस खेत में, तो पूरा खेत का नक्शा बदल के रख दिया। देखिए दोस्तों कितना मुसीबत का सामना झेलना पड़ रहा है किसान भाइयों को। दिखाइए, हम दिखाते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों आपको पूरा ये दिखाई दे रहा होगा गड्ढा, आपको निश्चित निश्चित नहीं दिखाई दे रहा होगा, लेकिन अब आपको दिखाई दिया होगा दोस्तों ये गड्ढा। देखिए ये सब हाथी का पैर है। कहने का मतलब दोस्तों कल शाम को यहाँ पे हाथी चले थे, देख सकते हो कुछ इस प्रकार यहाँ पे चले हैं हाथी। तो बहुत ही कहने का मतलब इधर से चल कर वो लोग पूरा कहने का मतलब दोस्तों इस फसल से चल कर वो पूरा अभी डिंडोरी क्षेत्र में गए हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों अभी हाथी डिंडोरी क्षेत्र में गए हैं। तो देख सकते हो पूरा नक्शा बदल के रख दिया। अभी मैं उन फसल के बीच हूँ, उन किसान भाइयों के खेत के बीच हूँ जहाँ पर हाथी आए थे। एक्चुअल में दोस्तों हमको मजाक लग रहा था, झूठ लग रहा था, लेकिन जब इस जगह पे हम जांच पड़ताल करने के लिए आए तो इस खेत में वाकई में हाथी आए थे और कम से कम 10 से 15 पैर उनके हैं जो आपको दिखाई दे रहा होगा। अब आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों एक्चुअल में हाथी आए थे नहीं। ये जो आपको निशान पगडंडी जैसा निशान आपको दिखाई दे रहा होगा, ये दोस्तों किसी इंसान ने नहीं बनाया है, इसको हाथी ने एक्चुअल में बनाया है दोस्तों। तो आपको दिखाई दे रहा होगा ये ये देख सकते हो दोस्तों पूरा हाथियों के द्वारा ये नुकसान किया गया है। अब देखिए जस्ट यहीं से हम 50 मीटर आगे की बात करें तो ये आपको पहाड़ दिखाई दे रहा होगा। तो इन्हीं जंगलों से हाथी आए थे। यहीं से लगभग दोस्तों 22 से 25 किलोमीटर बोयरा जहाँ एमपी बॉर्डर पड़ता है उधर से हाथी आए थे दोस्तों। अब चलिए दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि अभी हाथी इधर से होकर गए कहाँ हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ लोरमी से लगभग 30 किलोमीटर आगे डिंडौरी पड़ता है, कहने का मतलब इधर मध्यम क्षेत्र पे जहाँ पे आपका कवर्धा एरिया पड़ता है, तो वही कवर्धा की तरफ अभी गए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों कवर्धा गन्ना क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, तो उधर ही अभी कहने का मतलब हाथी गया है और यहीं से नुकसान होकर पूरा गया है। तो तो दोस्तों बहुत ही मेहनत के साथ मैं आपको यह सब कार्यक्रम दिखाया हूँ कि खुड़िया क्षेत्र में हाथी आए थे, बहुत ही नुकसान कर कर गए हैं और अभी डिंडोरी क्षेत्र में गए हैं। तो देखिए दोस्तों बताया जा रहा है कि डिंडोरी क्षेत्र में अभी तक का तो कोई नुकसान नहीं है। यदि नुकसान वाला कार्यक्रम होता है तो हम आपको ये वीडियो भी दिखाएंगे। अब देखिए दोस्तों कि खड़ी धूप है और इतने मेहनत से हम आपको यह कार्यक्रम दिखाया, तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, नेक्स्ट वीडियो के लिए बने रहे।